The international community must not ignore the suffering.
Kashmir के इस मुस्लिम शख्स ने संयुक्त राष्ट्र के सामने एक ऐसा बयान दे दिया है जिसने पूरे भारत को हैरान कर दिया है।
पाकिस्तान अब डरेगा। एक तरफ आप पाकिस्तान को सुखाने की बात कर रहे हो और दूसरी तरफ से आपने अब पाकिस्तान के थोड़े से जो बोलते हैं ना दुखती नग पे नफ्स पे हाथ रख दिया है। क्या
किसी को नहीं पता था कि कश्मीर का ये व्यक्ति ऐसा कुछ बोलने वाला है। पिचहत्तर सालों में पहली बार एक kashmiri muslim ने संयुक्त राष्ट्र में वो ऐलान किया है।
अभी कश्मीर में इलेक्शन हुए, अभी देखें उसके ऊपर मैंने एक वीडियो की थी, आपकी पिछली वीडियो में आप निकाल लें, उसमें मैंने आइडिया तन एक बात की थी कि अगर 60% वोट डल गया कश्मीर के बीच में और 60% ही वोट डला, ये कैसी बात है?
पहली बारी 75 साल में भारत ने रेज करा है लोगों की हालत जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड गिलगित बाल्टिस्तान और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर के अंदर है, जहां पर उन्होंने बोला कि साहब सबसे पहले हमने 7 डेकेड में इस चीज के बारे में यूनाइटेड नेशंस में भारत ने ऑफिशियली इस चीज को रेज किया है।
उनको पता है इनकी इकॉनमी तगड़ी, अभी यही होता है पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर को चीज़ मांगता तो उन्होंने तो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड इनकार कर देना था कि हम क्यों दें, क्योंकि हमारे पास वो मईशत नहीं है, वो हमारे पास इकॉनमी तगड़ी नहीं है। देखिए बात अब दुनिया वाले सुनेंगे इकॉनमी के बंदे की कि कौन तरक्की कर रहा है, कौन तरक्की याफ्ता है।
कोई सोर्स नहीं है कि मेरे मेरे जो भगवान है वो सही है या नहीं, मैं नहीं प्रूफ कर सकता सिवाय इसके कि मेरी आस्था है। लेकिन आस्थाओं की वैलिडिटी तलवार से नहीं आएगी कि मेरी आस्था इसलिए सही है कि मैं तुमको तलवार के दम पे हरा सकता हूं। ये ये आस्था की वैलिडिटी कभी नहीं हो सकती।
और ये भी बताया कि जी पाकिस्तान ने चाइना को यूज करके एक चीन से एक अपनी तरफ एक शील्ड बना के बैठे हैं कि भैया चाइनीज को आगे कर देते ताकि भारत कुछ कर ना सके, तो ये भी उन्होंने जाके बोला।
नमस्कार दोस्तों, Jai hind. भारत ने जम्मू और कश्मीर के मुद्दे पर पाकिस्तान के प्रोपेगेंडा को संयुक्त राष्ट्र में करारा जवाब दिया है। जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद की बैठक में भारत के प्रतिनिधि क्षितिज त्यागी ने पाकिस्तान को जमकर लताड़ा है। उन्होंने मंच पर कश्मीर का मुद्दा उठाने के लिए पाकिस्तान की आलोचना की है। त्यागी ने कश्मीर में तेजी से हो रहे विकास पर रोशनी डालते हुए जम्मू कश्मीर के बजट की तुलना पाकिस्तान के आईएमएफ पैकेज से तुलना करके पाकिस्तान को आईना दिखाया है। उन्होंने कहा कि तथ्य यह है कि केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर भारत का अभिन्न अंग था, है और आगे भी रहेगा। भारतीय प्रतिनिधि ने 2024 में आम चुनाव का जिक्र करते हुए ये बताया है कि जम्मू कश्मीर में विधानसभा के पहले चरण में 60% से ज्यादा लोगों ने वोटिंग किया है। ये एक तथ्य है कि जम्मू और कश्मीर में तेजी गति से विकास हो रहा है और इसका बजट उस बेल आउट पैकेज से दुगना है जो पाकिस्तान आईएमएफ से ले रहा है। इसी बैठक में भारतीय kashmiri muslim जावेद बैग ने पाकिस्तान के कब्जे वाले गिलगित बल्तिस्तान में लोगों के ऊपर हो रहे अत्याचार की पोल खोल दी, जिसको देख पाकिस्तान तिलमिला उठा है। आइए हम पूरी वीडियो देखते हैं।
पाकिस्तान अब डरेगा। एक तरफ आप पाकिस्तान को सुखाने की बात कर रहे हो और दूसरी तरफ से आपने अब पाकिस्तान के थोड़े से जो बोलते हैं ना दुखती नग पे नफ्स पे हाथ रख दिया है। जावेद बेग साहब जो भारत के एक रिप्रेजेंटेटिव हैं UN में 54th 55th session in the UNHRC ने कल एक यूएनएचआर के जो मीटिंग है उसके अंदर एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज बोली। पहली बारी 75 साल में भारत ने रेज करा है लोगों की हालत जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड गिलगिट बाल्टिस्तान और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर के अंदर है, जहां पर उन्होंने बोला कि साहब सबसे पहले हमने सात डेकेड में इस चीज के बारे में यूनाइटेड नेशंस में भारत ने ऑफिशियली इस चीज को रेज किया है। उसके बाद उन्होंने बोला कि साहब हमको बहुत खुशी है ये चीज बात करने के लिए as a Kashmiri Muslim from India's vibrant Kashmir. और उन्होंने बड़ा क्लियरली ये चीज बोली कि साहब देखिए ये जो हालत है पीओजीबी और पीओजेके के अंदर, उसके अंदर जो जो लोगों की हालत है उसके बारे में मैं यूएनएचआरसी के सामने बताना चाहता हूं। उन्होंने बताया कि साहब देखिए इतनी इंटरवेंशन तो हो, हो रखी है, काफी लोगों ने इसके बारे में बात किया हुआ है, लेकिन कभी भी भारत की तरफ से ऐसी कोई बात नहीं करी गई। एंड आज हम आपके साथ ये बताना चाहते हैं कि वहां पर लोगों की हालत बहुत खराब है एंड यहां तक कि पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है वहां पर बहुत ही बुरे हाल पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने करके रखे हैं। और उन्होंने बोला कि साहब पीओजीबी और जेके जो भी है वो भारत का एक अभिन्न हिस्सा है, जिसको भारत के अंदर pok बोला जाता है एज अ कंपोजिट टर्म, जहां पर you know जो जो जम्मू एंड कश्मीर का प्रिंसली स्टेट था, डोगरा डोगरा महाराजा हरि सिंह का जो स्टेट था जिसके अंदर ये पूरा रीजन आता था, लेकिन यहां पर ये चीज बोली गई कि ये जो रीजन को छल और कपट से डिवाइड किया गया और एक इलीगल ऑक्यूपेशन के अंडर पे पाकिस्तान के अंदर रखा गया, जहां पर हम आपके सामने ये चीज रखने वाले हैं। उन्होंने उस रीजन के बारे में बताया कि साहब ये देखिए यहाँ पर अर्थ का लार्जेस्ट रिजर्वायर है, फ्रेश वाटर है, ग्लेशियर्स हैं, यहाँ पर सबसे सेकंड हाईएस्ट माउंटेन के टू है, यहाँ पर यहाँ की इंडिजिनस पॉपुलेशन के बारे में बताया और ये भी बताया कि जी पाकिस्तान ने चाइना को यूज करके एक चीन से एक अपनी तरफ एक शील्ड बना के बैठे हैं कि भैया चाइनीज को आगे कर देते हैं ताकि भारत कुछ कर ना सके। तो ये भी उन्होंने जाके बोला। उसके बाद उन्होंने बोला कि साहब ये एरिया, जैसे हमने आपको बताया कि साहब ये एरिया तो भारत का ही है, there is no question about it, and इसके अंदर हम दुनिया से बोलते हैं कि भाई प्लीज इंटरवीन करिए और पाकिस्तानियों को बोले यहां से भागिए। और क्योंकि इस जगह के अंदर जो लोगों की हालत है वो बहुत खराब है, human rights, systemic operation, suppression, elections ना होना और यहां तक कि क्राइम्स अगेंस्ट विमेन और बहुत सारी ऐसी चीजों के बारे में कल भारत ने बड़ा क्लियरली बात करी। उन्होंने बोला कि देखिए यार वहां पर जो भी माइनॉरिटीज हैं उनके साथ क्या होता है, पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट क्या करती है, इसके ये पूरा डिस्क्राइब करा। उन्होंने ये भी बताया कि जी पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट इतने टाइम से सत्तर साल से उस जगह की रिसोर्सेज को इस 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 जगह की रिसोर्सेज को यूज कर करके हालत खराब करके रखी हुई है। यहां तक कि आप देखिए उन लोगों के पास कुछ भी नहीं है, ना तक कि कोई कनेक्टिविटी है, ना तक कि कोई हॉस्पिटल्स है, ना तक कि कोई फैसिलिटीज है उनके ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। और उन्होंने इस इस बारे में बात करते करे आगे जाके कंपैरिजन करा कि अगर आप देखें इस टाइम पे जो भारत के पास जो कश्मीर एरिया है, आप उसकी देखें तो आप देखिए कि एकदम डेवलपमेंट भी चल रही है एंड सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा है उस जगह के अंदर धीरे धीरे करके। और उन्होंने ये भी रेफरेंस करा कि देखिए साहब, बाकी सब तो ठीक है, इस जगह के अंदर पाकिस्तान तो कभी उनको वोट करने का भी राइट नहीं देता, लेकिन भारत के अंदर इनको ना तक की वोट करने का राइट है कि एज we speak वहां पर इलेक्शंस भी चल रहे हैं और देखिए किस तरह से सब पीसफुली आगे जा रहा है। There is been no violence, everything is been all right and एक you know clear cut narrative रखने की उन्होंने पूरी तरह से बात करी। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा गेम था। उसके बाद उन्होंने बोला कि साहब देखिए जिस तरह से पाकिस्तान वहां पर रिप्रेशन करता है, कितने लोग वहां से मिसिंग हैं, कितने लोग वहां पर अबडक्ट किए गए, कितने लोगों की जायदाद उठाई गई। अब यहाँ तो हमको पता ही है ये स्टोरीज जिस तरह से भारत भारत के अंदर ये तो काफी सारी स्टोरीज हैं ही कि साहब वहां पर लोगों को you know ये लड़कियों के साथ वहां पर क्या होता है, वहां पर माइनॉरिटीज के साथ क्या क्या होता है और किस तरह से पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट उस जगह के अंदर रिप्रेशन करती है और लोगों के बेसिकली जितने भी रिसोर्सेज हैं, जितना भी टैक्सेशन है, पूरा अपनी जेब में डाल के पूरी हद तक वहां पर you know उल्टे काम किए जाते हैं। नाउ ये जो नॉनसेंस है भैया, अभी जिस तरह से इलेक्शन चल रहे होंगे, हमने तो ये एक्सपेक्ट किया था कि पाकिस्तान की तरफ से या तो टेररिज्म करने की कोशिश की जाएगी या फिर ऑफ कोर्स इंटरनेशनल प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की जाएगी। नाउ एक जो एक्टिंग परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है पाकिस्तान टू यूएन, उस्मान जादून, उन्होंने कल एक कल परसों में एक स्टेटमेंट दिया। उन्होंने बोला कि यूएन की जो सिक्योरिटी काउंसिल है, it has basically failed to ensure universal implementation of its core principles and resolutions in regions like Palestine and Kashmir. Now ये चीज हमको बड़ा क्लियरली समझ में आनी चाहिए कि भाई अभी पाकिस्तान काफी टाइम से कोशिश कर रहा है कि पैलेस्टीन और कश्मीर को एक जगह साथ में जोड़ा जाए, बट असलियत क्या हो रही है कि पाकिस्तान और पैलेस्टीन साथ में चिपक गया है। तो तभी मैं उसका एक नाम लेता हूं जिसका नाम है Pakistan. But in any case jokes apart, Pakistan काफी टाइम से कोशिश कर रहा है कि भाई जब से ये इसराइल का चीज शुरू हुई है तो तब से पाकिस्तान की एक कोशिश है कि कहीं ना कहीं कश्मीर के मामले को भी साथ में चिपकाया जाए, ताकि जहां पर इसराइल के अगेंस्ट में इतना जो प्रोपेगेंडा चल रहा है उसी की एक वेव को यूज करके पाकिस्तान कश्मीर में भी मतलब इंटरनेशनली कुछ आवाजें उठा सके। नाउ कल शाम को हमारे एक डिप्लोमेट जिनका नाम है Kshitij Tyagi ji, I must say he gave a very befitting reply to Pakistan on the floor of the UN. UNHRC की एक कॉन्फ्रेंस चल रही थी। अब आपको मैं यहाँ पर बताऊं, यूएनएचआरसी ने भी थोड़े टाइम पहले एक रिपोर्ट निकाली थी जिसके अंदर उन्होंने भारत के इलेक्शंस के ऊपर जरा उंगली करने की कोशिश करी थी। वहां पर भी बोला कि साहब अपनी जरा आंखें खोल लो, आपको कुछ दिखता विकता है नहीं, आप लोगों को बाकी सब इलेक्शन बढ़िया लगते हैं, सिर्फ भारत का इलेक्शन नहीं लगता। तो दैट.